नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे Bhopatpur Station की, जो कि इज्जत नगर मंडल में आता है और पीलीभीत शाहजहांपुर रेलखंड पर पड़ता है। ये Bhopatpur Station की मुख्य बिल्डिंग है और बाहर का सर्कुलेटिंग एरिया बरखेड़ा में ये आता है स्टेशन। और आमान परिवर्तन के बाद जितने भी स्टेशन हैं उनकी जो बिल्डिंग है वो बहुत खूबसूरत बन गई है। सभी सेक्शंस पर एनईआर के जो आमान परिवर्तन का कार्य चला, आप Bhopatpur Station की बिल्डिंग देख सकते हैं, काफी सुंदर लग रही है। और इधर सामने रेलवे के कुछ स्टाफ के क्वार्टर्स भी बने हुए हैं। लाल रंग का डिजाइन आप देख सकते हैं, इसमें कितना खूबसूरत लग रहा है। तो ये बाहर का सर्कुलेटिंग एरिया, पार्किंग एरिया है Bhopatpur Station का। और अब हम चलते हैं अंदर आपको लेकर के। यहाँ पर देखिए रैंप बना हुआ है और यहाँ पर देखिए कुछ बच्चे भी आपको दिख रहे होंगे मस्ती करते हुए। टिकट घर है यहाँ पर, टिकट विंडो। और छोटा सा ये एरिया है जिसमें आप अंदर फिर प्रवेश करके प्लेटफॉर्म नंबर एक पर पहुँच जाते हैं। इधर प्रतीक्षालय और स्टेशन अधीक्षक उनका कक्ष है। ये प्लेटफॉर्म नंबर दो की तरफ से आपको हम व्यू दिखा रहे हैं, सामने पीलीभीत की दिशा हो जाएगी। और प्लेटफॉर्म नंबर एक का व्यू आप सामने देख सकते हैं, जनरेटर कक्ष और जो बिल्डिंग्स हैं यहाँ पर बनाई गई, पैनल रूम वगैरह किस प्रकार से यहाँ पर आपको नजर आएगा। हालाँकि अभी जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य शुरू हुआ है शाहजहांपुर रूट पर, पीलीभीत शाहजहांपुर रेलखंड पर, ये पूरा जो रेल रूट है अभी फिलहाल सिंगल डीजल लाइन है जिसका शहबाज नगर तक सीआरएस इंस्पेक्शन कर लिया गया है और आगे अभी शाहजहांपुर में लिंकिंग का कार्य चल रहा है। लेकिन यहाँ पर निर्माण कार्य अभी आप देखिए स्टेशन के, इस रेलखंड पर दो बार सीआरएस इंस्पेक्शन हो चुका है। लेकिन अभी देखिए ये पैदल पुल है और अभी इसमें जीना तो बन गया है, लेकिन ऊपर की जो छत लगनी है और रैंप का जो कार्य है आप देख सकते हैं वो अभी इनकम्प्लीट है, अधूरा पड़ा हुआ है। यात्री सुविधाएँ भी सब अधूरी हैं और ये हाल तब है जब इस रेलखंड पर दो बार सीआरएस इंस्पेक्शन हो चुका है। पहली बात, पहली बार जब हुआ था आपको याद होगा पीलीभीत जंक्शन से बीसलपुर तक, और दूसरी बार फिर बीसलपुर से आगे शहबाज नगर तक। दो बार यहाँ पर कमिश्नर रेलवे सेफ्टी की टीम आ चुकी है इस रेलखंड पर। और अभी निर्माण कार्य जो है वो सब अधूरे पड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं क्या हाल है स्टेशन का। ये देखिए बेंचेस लगी हुई हैं, लेकिन अभी यहाँ पर जो गुड्स की साइडिंग है उसके बगल का ये दृश्य है प्लेटफॉर्म नंबर दो का। आप देखिए बेंचेस हैं, लेकिन अभी पूरा ये फ्लोरिंग का जो एरिया है ये फ्लोर कंप्लीट नहीं हुआ है और सब गंदगी यहाँ पर पड़ी हुई है। हालाँकि अभी रेलगाड़ियों का आवागमन नहीं हो रहा है। ये देखिए छोटा सा यहाँ पर शेल्टर लगा हुआ है और स्टेशन का नाम और उम्मीद यही है कि जब ये ट्रैक पूरा लिंक हो जाएगा आगे शाहजहांपुर में तो रेलगाड़ियों का संचालन शायद शुरू हो। ये पेयजल की यहाँ पर व्यवस्था की गई है, हालाँकि अभी इसको कनेक्ट नहीं किया गया है। पानी की टंकियाँ लगनी अभी बाकी हैं और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के जो कार्य हो रहे हैं फाउंडेशन बनाने का, फिलहाल Bhopatpur Station पर यहाँ पर अभी कार्य नहीं पहुँचा है। अभी बहुत प्रारंभिक स्टेज पे है, आप उसको कह सकते हैं प्राइमरी स्टेज पे कार्य है और धीमे धीमे यहाँ पर आएगा। यहाँ पर एक गुड्स की साइडिंग तैयार कर ली गई है, क्योंकि यहाँ पर शुगर मिल्स और काफ़ी सारी यहाँ पर जो आसपास फैक्ट्रीज हैं उनके लिए लोडिंग अनलोडिंग के लिए जिस प्रकार से पीलीभीत जंक्शन में बनाई गई है, उसी प्रकार से यहाँ पर भी बनाई गई, क्योंकि यहाँ पर बजाज हिंदुस्तान शुगर फैक्ट्री है पास में। ये देखिए, ये गुड्स साइडिंग है Bhopatpur Station की, जहाँ पर भी हाल ही में कोयला लेकर के गुड्स ट्रेन आई थी, मालगाड़ी आई थी और यहाँ पर उसको गिराया गया था। यहाँ पर देखिए, ये जो प्लेटफॉर्म नंबर दो है, मुझे लगता है इसको भी थोड़ा सा एक्सटेंड करके बनाया जाए तो प्लेटफॉर्म नंबर तीन जो है, फिर ये रेल ट्रैक भी दोनों ही चीज़ों में यूज़ हो जाएगा, गुड्स के लिए भी, और अगर आपको पैसेंजर ट्रेन्स निकालनी है तो उसके लिए भी फिर ये यूज़ में आ जाएगा, क्योंकि शुरुआत में दो ही प्लेटफॉर्म यहाँ पर जो तैयार किए गए हैं, प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो, ये देखिए कोयले के आपको दिख रहे होंगे, जो बचे हुए थोड़ा सा चूरा जो गिर जाता है, देखिए ट्रैक के किनारे पूरा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये गुड्स की जो साइडिंग बनाई गई है, ये प्लेटफॉर्म से काफ़ी हालाँकि करीब है और जगह यहाँ पर काफ़ी है। बाद में जिस प्रकार से पीलीभीत जंक्शन में कंक्रीट का बना करके प्लेटफॉर्म गुड्स के लिए तैयार किया जा रहा है, उसी प्रकार हो सकता है यहाँ पर भी बाद में पक्का इसको जो ये कच्ची स्पेस आप देख रहे हैं, यहाँ पर पक्का कर लिया जाए कंक्रीट के स्लैब्स को ढाल करके, ताकि फिर जो रेलगाड़ियाँ आएँगी, मालगाड़ियाँ और ट्रक्स यहाँ पर जो आएँगे तो उनकी लोडिंग अनलोडिंग जो है उसमें आसानी रहे। अभी तो कच्ची है सारी सरफेस आप देख रहे हैं, हो सकता है भविष्य में इसको भी कंक्रीट के उससे ढाल दिया जाए फर्श इस पर और गुड साइडिंग यहाँ पर पूरी तरह तैयार हो जाए। ये प्लेटफॉर्म नंबर दो आप देख सकते हैं, इधर काफ़ी मिट्टी खिसकी हुई दिख रही होगी। तो अभी इसमें निर्माण कार्य भी यहाँ पर काफ़ी चल रहे हैं और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित जो कार्य हो रहा है वो अभी यहाँ Bhopatpur Station पर फिलहाल नहीं पहुँचा है। अभी ये लगभग 20 किलोमीटर दूर है पीलीभीत जंक्शन से जो इसकी दूरी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से कैंची बना करके, पॉइंट बना करके प्लेटफॉर्म नंबर दो की तरफ ट्रैक जाएगा और यहीं से जो गुड्स की साइडिंग है उसको निकाला गया है। सामने इधर शाहजहांपुर की दिशा हो जाएगी। अभी हम पीलीभीत जंक्शन की दिशा से आगे बढ़ रहे हैं और भविष्य में जब ट्रैक लिंक हो जाएगा आगे शाहजहांपुर में, तो लखनऊ की दिशा से भी या हावड़ा से या गुवाहाटी से कहीं से भी जो ट्रेन्स आएंगी लंबी दूरी से मालगाड़ियां, उनको भी यहाँ पर आराम से फिर उसका सामान लोडिंग अनलोडिंग की जा सकेगी। तो गुड्स की साइडिंग यहाँ पर बनाई गई है भोपतपुर में और यहाँ से आप पूरा व्यू एक देख सकते हैं ओवरऑल। हालांकि अभी स्टेशन पर निर्माण कार्य काफ़ी चल रहे हैं, जगह यहाँ पर काफ़ी है।
हो सकता है यहाँ पर भी एक मालगोदाम ऑफिस टाइप बाद में बने भविष्य में, क्योंकि जब गुड्स ट्रेन आएंगी और व्यापारी यहाँ पर ट्रेडर्स आएंगे, वो अपना माल बुक कर सकें, तो हो सकता है फिर ये ठोकर लाइन आगे हो जाएगी इधर। और ये कैंची यहाँ पर देखिए पॉइंट बना हुआ है, तो भविष्य में हो सकता है यहाँ पर लोडिंग अनलोडिंग के लिए व्यापारियों की सुविधा के लिए एक माल गोदाम भी बने। अब यहाँ से आपको हम दिखाते हैं रैंप का हाल। प्लेटफॉर्म नंबर एक की तरफ से जो ये पैदल पुल आ रहा है और रैंप भी इसमें बनाया जा रहा है। दोनों तरफ आप देखिए ऊपर अभी टिन शेड नहीं लगा है, छत लगनी पूरी बाकी है और यहाँ पर पूरा जो रैंप का कार्य है वो भी अभी बाकी है। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर भी जगह जगह अभी निर्माण कार्य चल रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर ये गुड्स की साइडिंग है इधर, अभी नीचे फ्लोरिंग यहाँ पर नहीं हुई है और जो रैंप है अभी वो भी अधूरी है। आर पार आपको बिल्कुल दिखाई दे रहा होगा, इसमें स्लैब अभी रखे जाएंगे और उसके ऊपर फिर चेकर टाइल्स लगते हैं, वो लगाए जाएंगे ताकि फिर ये देखिए रैंप यहाँ से सामने से उतरेगा। अभी कितना लेवल का डिफरेंस है आपको दिख रहा होगा। तो अभी रैंप के कार्य को ही पूरा करने में समय लगेगा क्योंकि फिलहाल कार्य बहुत धीरे धीरे गति से चल रहा है सर्दियों में। यहाँ पर ये आके मिलाई जाएगी। और इधर का जो एरिया है, जो मैं कह रहा था बार बार कि प्लेटफॉर्म नंबर दो के साइड में जो ये गुड साइडिंग आ रही है, अगर थोड़ा सा विस्तार कर दिया जाएगा प्लेटफॉर्म नंबर, तो एक तीन नंबर प्लेटफॉर्म भी यहाँ पर तैयार हो सकता है, जिसमें ये जो पटरी आ रही है ट्रैक जिस प्रकार से पूरनपुर में है, तो वहां पे आप गुड साइडिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं फिर भविष्य में, और पैसेंजर ट्रेन्स के लिए भी इस्तेमाल में आ सकता है वो, क्योंकि भविष्य में इलेक्ट्रीफाइड रूट हो जाएगा। लंबी दूरी की तमाम रेलगाड़ियां यहाँ से निकलेंगी बरस्ता शाहजहाँपुर होते हुए, जो टनकपुर की दिशा से आएंगी, पीलीभीत जंक्शन की दिशा से आएंगी, उनको निकाला जा सकता है। छोटे छोटे शेल्टर हैं और जगह जगह आपको ब्रिक्स दिख रही होंगी रखी हुई हैं। सामने भी ये कभी पानी का देखिए व्यवस्था हो रही है, जबकि पीलीभीत जंक्शन से 20 किलोमीटर दूर ये पहला स्टेशन है मुख्य, और दो बार सीआरएस इंस्पेक्शन इस रेलखंड का हो चुका है। हालांकि अभी रेलगाड़ियां नहीं चल रही, यात्री गाड़ियां, उनका संचालन नहीं हो रहा है। सामने देखिए पैदल पुल बना हुआ है ये, और मिक्सर रखा हुआ है। बहुत सारे लेबर यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। धीरे धीरे लेबर भी बढ़ाई जाएगी जैसे जैसे मौसम थोड़ा सा गर्मियों की तरफ बढ़ेगा। लेकिन कार्य देखिए सब अभी बहुत सारे बाकी हैं Bhopatpur Station पर, और बहुत ही इनकम्प्लीट है अभी भी स्टेशन। बहुत सारी चीज़ें अभी बननी बाकी हैं। यहाँ पर देखिए शेल्टर है, लेकिन अभी जो बेंचेस हैं नीचे उनको लगाया जाना बाकी है। कुछ बेंचेस आपने देखा प्लेटफॉर्म नंबर एक की दिशा में जो पड़ी हुई हैं, उनको यहाँ पर लाकर रखना चाहिए ताकि यात्री बैठ सकें। ये जो लाइन आ रही है यहाँ तक थोड़ा सा आगे प्लेटफॉर्म का अगर विस्तार हो जाता है तो एक प्लेटफॉर्म, तीन नंबर प्लेटफॉर्म और बढ़ जाएगा यहाँ पर। भविष्य में उसकी हो सकता है उसको करें, अभी इतना लोड नहीं है तो शायद एकदम से अभी ना करें, लेकिन इन फ्यूचर एक ये प्रोविज़न है, आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप ट्रैक्स देख सकते हैं स्थिति।
अब लोगों को बस रेलगाड़ी चलने का बेसब्री से इंतजार है Bhopatpur Station पर कि जल्दी से यात्री गाड़ियों का संचालन शुरू हो तो सफ़र में आसानी हो। सामने देखिए छोटे छोटे शेल्टर्स लगे हुए और बाउंड्री का काम तो पूरा हो गया है, लेकिन अभी जो पेयजल व्यवस्था देखिए सामने, वहाँ पर भी पानी की व्यवस्था, क्योंकि अब गर्मियाँ आएंगी। एक ये देखिए पेयजल व्यवस्था यहाँ पर बनाया जा रहा है नल को, और अभी टंकियाँ जो लगाई गई हैं उससे यहाँ पर कनेक्टिविटी भी दी जाएगी, जो प्लेटफॉर्म नंबर दो की दिशा में भी बनाया गया है। पानी के जो नल लगाए गए हैं उनको भी जोड़ना बाकी है। और इस ट्रैक को जो गुड्स वाला ट्रैक है दोनों ही तरफ जोड़ लिया गया है। आगे सिंगल ट्रैक जब हो जाता है फिर पीलीभीत की दिशा में भी और शाहजहांपुर की दिशा में भी, तो दोनों ही दिशाओं से जो मालगाड़ियां हैं वो बहुत आराम से यहाँ पर ली जा सकती हैं। ये जो गुड्स राइडिंग वाला एरिया है, भविष्य में अगर इस तरफ ये प्लेटफॉर्म थोड़ा सा विस्तार हो जाएगा तो एक एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म यहाँ पर मिल जाएगा और भविष्य में, जिससे कि दोनों ही चीज़ें ऑपरेट हो सकें, गुड्स ट्रेन भी और हमारी पैसेंजर ट्रेन्स भी चल सकें। यहाँ पर ये ओवरऑल व्यू एक पूरा Bhopatpur Station का आप देख सकते हैं। कार्य अभी काफ़ी सारे बाकी हैं। ये देख के बड़ा आश्चर्य हुआ मुझे, क्योंकि मुझे लगता था कि शायद कार्य यहाँ पर सब पूरे हो गए होंगे, लेकिन अभी पैदल पुल का ही कार्य बाकी है सारा, और भविष्य में इलेक्ट्रीफाइड रूट हो जाएगा ये। कई सारी फास्ट ट्रेन्स यहाँ से हो सकता है बिना रुके निकलें, तो पैदल पुल तो तैयार कर लिया जाना चाहिए था अब तक, लेकिन अभी कार्य चल रहा है, अधूरा पड़ा है। आपने देखा अभी किस प्रकार से रैंप वगैरह अभी बनाई जानी बाकी है, रैंप वो नहीं बनी है, उसको भी नीचे प्लेटफॉर्म तक लाने में भी समय लगेगा, क्योंकि उसका कार्य तो अभी नहीं हो रहा है। अभी सिविल वर्क चल रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का कार्य चल रहा है, जगह जगह आप देखिए लेबर लगी हुई है और छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उनको पूरा किया जा रहा है अभी। तो पैदल पुल तो पूरा ही अभी कार्य बाकी है और जन सुविधाएं जो भी हैं उनका निर्माण हो रहा है यहाँ पर, तो समय तो लगेगा। अभी लगता है शायद गर्मियों तक कुछ हालात सही हो जाएं और ये कार्य पूरे कर लिए जाएं। अगले चार से पाँच महीनों में मुझे लगता है इन कार्यों को धीरे धीरे पूरा कर लिया जाएगा।